देखिए, मुझे लगता है ऐसा कि इस तरह के जो भी आपके टॉपिक रहा करें वो आपकी परीक्षा की पॉइंट व्यू से तो महत्वपूर्ण होते ही हैं, लेकिन अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी नहीं कर रहे तब भी मुझे लगता है कि इनके बारे में मालूम होना चाहिए आपको। जैसे मान लीजिएगा कि आपके यहाँ जो लोकल बॉडीज यानी कि स्थानीय निकाय चुनाव होते हैं वो करवाता कौन है आखिर, या फिर आप कह सकते हैं कि आपके यहाँ जो लोकसभा चुनाव होते हैं या फिर आपके विधानसभा चुनाव होते हैं, ये कौन करवाता है। और आप समझ सकते हैं कि अगर चुनाव आयोग ना हो तो क्या लोकतंत्र का कोई मतलब रहेगा? या फिर आप भी समझ सकते हैं कि आप जानिए कि सत्ताधारी पार्टी चुनाव एक तरह से आपके यहाँ जो भी चुनाव हो रहे हैं उसे बदल सकती है आराम से, अगर चुनाव आयोग निष्पक्ष ना हो तो। फिर आप में से कई लोग, अधिकतर लोग अभी भी देखते हैं आप लोग कि चुनाव में वोट ही डालने नहीं जाते हैं। फिर उसके बाद आप देखिए अगर इस तरह की व्यवस्था हो जाए और चुनाव आयोग ना हो, निष्पक्ष ना हो, तो लोग चुनाव चुनाव में वोट डालने ही नहीं जाएंगे। समझ रहे हैं आप लोग? तो इसीलिए एक संवैधानिक निकाय बनाई गई आपकी चुनाव आयोग। एक तो देखिए राष्ट्रीय स्तर पर होता है और दूसरा आपका राज्य स्तर पर होता है। तो आपको याद होना चाहिए कि ये भी कई बार आपसे क्वेश्चंस पूछ लेता है या फिर कहीं भी आपसे पूछ लेता है कि जो आपका लोकल बॉडीज का चुनाव होता है, जैसे आप समझिए सरपंच हो गया, या फिर आप देखते हैं जिला पंचायत, या फिर जनपद पंचायत, या फिर आप देखते हैं कि नगर पालिका, नगर निगम, नगर पंचायत, तो ये सभी चुनाव आपके करवाता है कौन? जो राज्य स्तर पर आपका चुनाव आयोग होता है। और आप समझ सकते हैं कि मान लीजिए कि अभी आपका पश्चिम बंगाल में चुनाव चल रहा है, तो विधानसभा का चुनाव यहाँ का देखिए आपका करवाएगा राष्ट्रीय चुनाव आयोग, ठीक है, जिसकी हम लोग बात कर रहे हैं। और जो आपका यहाँ स्थानीय चुनाव होंगे जैसे सरपंची या फिर आप देख सकते हैं और नगर पालिका, नगर निगम, तो ये सभी चुनाव करवाए जाएंगे आपके जो राज्य स्तर का चुनाव आयोग होगा, ठीक है। अपना सभी राज्यों का एक तरह से चुनाव आयोग होगा, ठीक है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना होगा। ये अभी चर्चा में क्यों है? क्योंकि आपने देखा है कि सुशील चंद्रा भारत के चौबीसवें मुख्य निर्वाचन आयुक्त नियुक्त किए गए हैं। ये चौबीसवें नंबर के हैं, ये सबसे पहले याद रखिए, क्योंकि कई बार क्या होता है कि आपका वनडे एग्जाम में वन लाइनर में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है। तो हाल ही में भारत के राष्ट्रपति श्री राष्ट्रपति ने श्री सुशील चंद्रा को भारतीय निर्वाचन आयोग में मुख्य निर्वाचन आयुक्त के पद पर नियुक्त किया है, ठीक है। एक और इस इनके बारे में, सुशील चंद्रा के बारे में कुछ पॉइंट बता देता हूँ। वैसे मुझे लगता है कि इनसे आपका डायरेक्ट क्वेश्चंस ना पूछे, लेकिन याद होना चाहिए कि उन्नीस सौ अस्सी के बैच के ये भारतीय राजस्व सेवा के अधिकारी हैं, ठीक है। और आपको मालूम होना चाहिए कि ये आपके आई I T Roorkee से इंजीनियरिंग की हुई है उनने, और डी ए वी देहरादून से लॉ की पढ़ाई भी इन्होंने की है, और एक केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के अध्यक्ष भी रहे हैं और परिसीमन आयोग के सदस्य भी रहे हैं, ठीक है। वही है सुशील चंद्रा, ठीक है।
और इसके बारे में आप देखिए कि वरिष्ठता के आधार पर वर्तमान में श्री सुशील चंद्रा भारतीय निर्वाचन आयोग में सबसे वरिष्ठ निर्वाचन आयुक्त होते हैं। कहने का सीधा सा मतलब है कि जो सबसे वरिष्ठ होगा, अधिकांश बार एक तरह से आप कह सकते हैं कि सामान्य तौर पर उसी व्यक्ति को मुख्य चुनाव आयुक्त नियुक्त किया जाएगा। ठीक है, और इसे नियुक्त कौन करता है? राष्ट्रपति। वर्तमान मुख्य निर्वाचन आयुक्त श्री सुशील अरोड़ा की बारह अप्रैल को इनका कार्यकाल खत्म हो गया था और निर्वाचन आयुक्त के पद से मुक्त होने के बाद तेरह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को श्री सुशील चंद्रा चंद्रा मुख्य निर्वाचन आयुक्त के रूप में कार्य इन्होंने संभाल लिया है। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिए। यानी सीधा सा कहने का मतलब है कि सुशील चंद्रा के पहले आपके सुनील अरोड़ा थे। ठीक है, ये आप लोग याद रखिए। यही दो चार पॉइंट वाला आप लोग याद रख लीजिए। सबसे पहले अगर आपसे पूछे कि सबसे पहले चुनाव आयुक्त कौन थे, चुनाव आयुक्त, तो आपको याद रखना चाहिए सुकुमार सेन। ठीक है, सुकुमार सेन। और अगर आपसे पूछे कि महिला के बारे में पूछ ले कि जो आपका चुनाव आयोग है इसकी पहली महिला आयुक्त, मुख्य महिला आयुक्त कौन थी, तो आप लोगों को याद होना चाहिए B S Rama Devi. B S Rama Devi ये आपकी पहली महिला मुख्य आयुक्त थी। ठीक है, इनसे कभी आपका कई बार डायरेक्ट क्वेश्चंस बन चुका है। अगर हम भारतीय निर्वाचन आयोग के बारे में बात करें तो आपको मालूम होना चाहिए कि भारत में निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक निकाय है और जो भारत के संविधान में उल्लिखित नियमों और विनियमों के अनुसार भारत में चुनाव कराने की जिम्मेदार होती है। और इसलिए कहा जा सकता है कि भारतीय निर्वाचन आयोग लोकतंत्र का निर्वहन और सफल संचालन सुनिश्चित करता है। अभी भी तो आप देखते हैं कि ई वी एम पर सवाल उठते रहते हैं, चुनाव आयोग पर आप लोग देखते हैं कि विपक्ष पार्टियां कई बार कहती हैं कि सत्ता पक्ष का ये सपोर्ट करता है चुनाव आयोग। तो देखिए इस तरह के सवाल कई बार उठते रहते हैं। और आपसे एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि संविधान के किस अनुच्छेद में इसके व्याख्या की गई है, तो याद रखिए आर्टिकल जो आपका तीन सौ चौबीस है, यानी कि अनुच्छेद दो तीन सौ चौबीस, ये आपका चुनाव आयोग से संबंधित है। ठीक है, और इसे आप जानिए कि पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को स्थापित किया गया था। चुनाव आयोग की स्थापना आपकी पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को की गई थी। ठीक है, और यहाँ दो चार डेट और आपको बता देता हूँ। एक तो आप लोग पंद्रह अगस्त के बारे में सुनते होंगे, एक आप लोग छब्बीस नवंबर के बारे में, और एक आप छब्बीस जनवरी के बारे में। तो इन तीनों को याद रखिए। आप जानते हैं कि पंद्रह अगस्त को आपका स्वतंत्रता मिली एक तरह से, तो इसे आप लोग स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं। छब्बीस नवंबर को आप जानते हैं कुछ प्रावधानों के साथ आपका संविधान लागू हुआ था, तो इसे आप लोग संविधान दिवस के नाम रूप में मनाते हैं छब्बीस नवंबर को। और छब्बीस जनवरी की बात करें तो आप जानते हैं कि पूरी तरह से आपका संविधान इसी दिन लागू हुआ था, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, तो इसे आप लोग गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। ठीक है, ये भी आप लोग एक सामान्यतः जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। प्रारंभ में आप देखेंगे निर्वाचन आयोग में केवल एक मुख्य चुनाव आयुक्त हुआ करता था। वर्तमान में इसमें आप देखेंगे एक मुख्य चुनाव आयुक्त होता है और दो अन्य चुनाव आयुक्त शामिल होते हैं। पहली बार आप देखेंगे तो सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी को दो अतिरिक्त आयुक्तों की नियुक्ति की गई थी, लेकिन उनका कार्यकाल बहुत कम एक जनवरी उन्नीस सौ नब्बे तक ही रहा है। और इसके बाद आप देखेंगे इसे फिर से एक सदस्यीय आयोग बना दिया गया था और बाद में आप देखेंगे फिर से एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को आयोग में दो अतिरिक्त चुनाव आयुक्त की नियुक्ति की गई और फिर से तीन सदस्यीय आयोग बन गया है। अभी वर्तमान की बात करें तो इसमें तीन सदस्य होते हैं, जिनमें एक देखेंगे आप मुख्य चुनाव आयुक्त होता है और दो आपके अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं, ठीक है। ये भी आप लोग याद रखिए। आयोग के पास ऐसे उम्मीदवारों को प्रतिबंधित करने की शक्ति होती है जो तय समय के भीतर कानून के अनुसार निर्धारित तरीके से अपने चुनाव खर्चों का लेखा जोखा आयोग के सामने पेश करने में विफल रहा है। या फिर आप समझ सकते हैं कि देखिए चुनाव आयोग जो भी नियम निर्धारित करता है चुनाव में, अगर उसके खिलाफ आप लोग कुछ बोलते हैं तो आपकी चुनाव यात्रा पर भी आप देखते हैं, चुनाव प्रचार प्रसार पर भी आप लोगों की एक तरह से प्रतिबंध लगा देता है। कई राज्यों में आप लोग सुनते भी रहते हैं चुनाव आयोग चुनाव के समय, ठीक है। ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और याद रखिए यहाँ ये भी मालूम होना चाहिए कि जैसे लोकसभा हो गया, राज्यसभा हो गया, आपका विधानसभा हो गया, विधान परिषद हो गया, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, ये सभी चुनाव आपकी कौन करवाता है? आपका राष्ट्रीय यानी कि भारतीय निर्वाचन आयोग, ठीक है। अनुच्छेद एक सौ तीन के अंतर्गत राष्ट्रपति संसद के सदस्यों की अयोग्यता के संबंध में निर्वाचन आयोग से परामर्श भी करता है। और अनुच्छेद एक सौ बानवे के अंतर्गत राज्य विधानमंडल के सदस्यों की अयोग्यता के संबंध में राज्यों के राज्यपाल निर्वाचन आयोग से परामर्श करते हैं। इन पॉइंटों को भी आप लोग याद रखिए, ठीक है। अगर भारतीय निर्वाचन आयोग के जो आयुक्त हैं इनकी नियुक्ति और कार्यकाल की अगर हम बात करें तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि राष्ट्रपति के पास मुख्य चुनाव आयुक्त और उनकी सलाह पर अन्य चुनाव आयुक्तों का चयन करने की शक्ति है। यहाँ कहने का मतलब यह है कि जो मुख्य चुनाव आयुक्त होता है इसकी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। और किस किन बातों को ध्यान में रखता है? जो वरिष्ठ होगा सबसे अधिकांश बार आप देखेंगे उसी को नियुक्त किया जाता है। और जो अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं इनकी नियुक्ति आपका मुख्य चुनाव आयुक्त की सलाह पर राष्ट्रपति करता है, ठीक है। और आप देखेंगे इनके कार्यकाल की बात करें तो छह वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष जो भी पहले हो, ठीक है। और मुख्य चुनाव आयुक्त व अन्य चुनाव आयुक्तों को सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के समान वेतन और भत्ते उपलब्ध होते हैं। और मुख्य चुनाव आयुक्त को केवल संसद द्वारा महाभियोग के माध्यम से राष्ट्रपति द्वारा हटाया जा सकता है। और मुख्य चुनाव आयुक्त की सिफारिश के बिना अन्य आयुक्तों को उनके पद से नहीं हटाया जा सकता है। यानी कि कहने का मतलब है कि मुख्य चुनाव आयुक्त आयुक्त की आपको सिफारिश लेनी होगी, सलाह लेनी होगी अगर अन्य चुनाव आयुक्त को हटाते हैं, ठीक है। तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए।
तो मुझे लगता है कि इन्हीं से आपके क्वेश्चंस अगर पूछता है तो इन्हीं से आपसे आराम से पूछा जा सकता है। और एक बात और आप लोग याद रखिए, इस तरह के जो भी आपकी संस्था है, संगठन है, फिर चाहे वो आपके राष्ट्रीय स्तर के हों या फिर आप समझ सकते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर के हों या राज्य स्तरीय हों, इनसे आपके क्वेश्चंस परीक्षाओं में पूछे जाते रहे हैं और पूछे जाते रहेंगे। समझ रहे हैं आप लोग? तो इनसे आप लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी रखा करिए अपने पास, ठीक है।